भारत एक ऐसा देश जहां का हर तीसरा व्यक्ति बैंकिंग से अंजान था पर ये द्रश्य हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लाई गई प्रधानमंत्री जनधन योजना के कारण हमेशा के लिए बदल गया है इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के माध्यम से हम देश के गरीब से गरीब लोगों को बैंक एकाउंट की सुविदा से जोड़ना चाहते हैं यह एक ऐसा राश्ट्रिय अभ्यान है जिसका उदेश्य व्यापक वित्य समावेशन को एकिकरित द्रिष्टिकोंड से देश के सभी परिवारों तक पहुँचाना है इस योजना की परिकलपना का आधार यह है कि हर घर में एक बैंक खाता हो और बैंक मित्र बैंकिंग की सभी सुविधाओं के साथ प्रतेक 5-7 किलोमिटर के भीतर उपलब्ध हों इसके अलावा लाभार्थी को रुपे डेबेट कार के साथ एक लाख रुपे का दुरखटना बीमा साथ ही 15 अगस 2014 से 26 जनवरी 2015 तक पहली बार बैंक में खाता खोलने पर 30,000 रुपे का जीवन बीमा और 6 महिने तक खाते के संतोष जनक परिचालन करने पर 5,000 रुपे तक के ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी मिलती है स्वावलंबन पेंशन के अलावा यह परिकल्पना भी की गई है कि गरीबों के फाइदे के लिए बनाई गई सरकार की सभी योजनाओं के लाभ की राशी बिना किसी की मध्यस्थता के उपलब्ध हो जो सीधे उनके खाते में मिले ताकि कोई भी बिचॉलिया उसका गलत फाइदा ना उठा पाए इस योजना को साकार करने में हम अकेले नहीं थे इसमें एक लाग देश हजार पैंक मित्रों का हाथ है यह एक बहुत बड़ी उपलब्धी है जब एक ही दिन में एक लाग चार हजार कैंप बैंक में खाता खुलवाने के लिए लगे और दो करोड लोगों ने पहले ही चरण में अपना खाता खुलवाया भी और नामुम्किन सी लगने वाली इस योजना को Guinness Book of World Records में जगे दिलाई और सबसे महतोपुर्ण बात यह है कि प्रधानमंत्री जंधन योजना सबसे बड़ी वित्तियस अमावेशन योजना है कि हमारा रुपया कार्ड दुनिया के किसी भी देश में चल सके इतनी ताकत हमारी होनी चेक नहीं होनी से अब मेरे गरीब के पास यो कार्ड होगा वो भी अपना डेबिट खरवाएगा इन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सफलता से शत प्रतिशत खाते खोले जा चुके हैं इस अभ्यान के तहट 11 करोड 50 लाग से भी अधिक खाते खोले गए जिसमें लोगों ने कुल 9000 करोड रुपय से भी अधिक जमा किये 10 करोड से भी अधिक रुपय डेबिट कार जारी किये गए साथ ही 3 करोड 80 लाग से भी अधिक आधार नंबर खाते में दर्च किये गए यह एक छोटी सी शुरुवात है यह सिलसिला आगे बढ़ता ही रहेगा इसी के साथ ही प्रत्यक्ष लाब हस्तान तरण के लिए मंच तयार है यही से यही से गरीबों की जिंदगी के सुर्योदय का आरम होता है